Hello friends, welcome to my channel. तो दोस्तों देख सकते हैं आज मैं आपके पास लाया हूँ बोट का headphone. तो ये देख सकते हैं ये आपको जो है ऑनलाइन में हज़ार बारह सौ रुपये के अंदर मिल जाता है, लेकिन दोस्तों आज इसमें जो है कुछ फॉल्ट निकला है। तो मैं आज आपको पूरी तरह से दिखाऊंगा कि अगर आपके पास इस तरह का जो है ब्लूटूथ हेडसेट है या किसी और भी जो ब्लूटूथ हेडसेट होता है, अगर उसमें भी कोई प्रॉब्लम है तो ज़्यादातर प्रॉब्लम जो होता है वो कॉमन होता है, वो मैं आज आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। बोट्स रॉकर्स का जो है 235 वी का सेट है, मतलब उसका जो सीरीज़ का सेट है, तो देख सकते हैं ये बिल्कुल ओरिजिनल है। तो बोट रॉकर्स का जो सेट होता है उसका ये वाला चीज़ जो है मेटल का होता है, मैग्नेटिक होता है। तो दोस्तों इसमें सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है वो है इसका जो headphone है, ये बर्ड्स है, देख सकते हैं इसका ये दोनों काम करना बंद कर देता है, या तो एक साइड चलता है दूसरा साइड नहीं चलता है, ठीक है। तो इसमें से कॉमन प्रॉब्लम जो है दोस्तों आपको जो है मैं आज बताऊंगा। तो देख सकते हैं ये हमारा सिंपल जो है वायर है, तो आपको बाहर से दिखेगा कि वायर में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। वायर में नॉर्मल सी जो है दो तीन प्रॉब्लम होता है। एक प्रॉब्लम होता है वायर दो जगह से टूटता है, एक होता है इधर से देख सकते हैं, क्योंकि ये जगह जो है जितनी बार ऐसे होता है तो ये इधर से काट सकता है, तो अंदर से काट जाता है जो इसका वायर है, बाहर से नहीं दिखाई देता। दूसरा जो होता है यहाँ पे देख सकते हैं इस पॉइंट पे, क्योंकि इस पॉइंट में जो है ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होता, तो यहाँ पे ये अंदर से वायर जो है कट जाता है। इसमें भी सेम होता है और इसमें भी सेम होता है। तो मैं आज आपको दिखाऊंगा इसको ओपन कैसे करना है। तो मान लीजिए आपका जो इसका पावर है ऑन करते ही आपका दोनों साउंड में प्रॉब्लम हो रहा है, तो पहले आपको यहाँ पे इसका जो सर्किट है देख सकते हैं, ये वाला सर्किट ओपन करना है। तो पतला सा आपको एक नाइफ़ लेना है और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जॉइंटिंग पॉइंट है, तो यहाँ से इसे खोलना है, ठीक है। तो थोड़ा सा जो प्रेशर देने से देख सकते हैं इसका जो मुंह है इधर से खुल गया है और उसके बाद आपको धीरे धीरे इसे खोलना है। दोस्तों ज़्यादा प्रेशर क्रिएट मत कीजिए, क्योंकि इसके अंदर जो है ब्लूटूथ का मेन डिवाइस इसके अंदर ही होता है, तो धीरे धीरे आपको ऐसे खोलना है, ठीक है। आप जो ये नाइफ़ है ज़्यादा अंदर नहीं डाल सकते। तो देख सकते हैं इसका जो सर्किट है बिल्कुल बाहर आ चुका है और ये जो है ये ओरिजिनल है, इसलिए इसमें रेड कलर का सर्किट है। सेम जो होता है दोस्तों बोट का एक डुप्लीकेट भी होता है जो चाइना है, आपको 500 से 300 रुपये में मिल जाता है। सेम है, क्वालिटी भी सेम है, लगभग इस तरह का ही आता है, लेकिन इसका सर्किट जो होता है वो सेम नहीं होता। देख सकते हैं बोट में जो माइक लगा हुआ होता है ये रहा, यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा माइक। ये जो माइक है ये नॉइस कैंसलेशन माइक है, ठीक है, लेकिन नॉर्मल जो होता है उसमें नॉइस कैंसलेशन माइक नहीं होता। तो सर्किट जो है धीरे धीरे ऊपर की ओर उठाना है, ठीक है। तो देख सकते हैं ये जो सर्किट है ये धीरे धीरे ऊपर आ चुका है, देखिए।
तो ज़्यादा जो है प्रेशर मत क्रिएट कीजिएगा, नहीं तो इसका सर्किट टूट सकता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसका सर्किट जो है उठा दिया है और यहाँ पे देखिए इसका वाइब्रेटर लगा हुआ है। अगर आपका वाइब्रेटर ख़राब हो जाए तो इस यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसका जॉइंट है। तो देखिए दोस्तों, अब हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे गोंद लगा हुआ होता है, तो यहाँ से गोंद हटा दीजिए। तो देखिए ये रहा इसका पूरा सर्किट, यही है हमारा ब्लूटूथ सर्किट। दोस्तों ज़्यादातर जो प्रॉब्लम होता है वो वायरों में ही होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे वायर जो है इसमें एक ग्लू दिया हुआ है। आपको पहले ग्लू को साफ़ करना होगा, उसके बाद आपको एक एक करके स्पीकर को चेक करना होगा वायर से, ठीक है, कि कौन सा वायर आपका ठीक है और कौन सा वायर आपका ठीक नहीं है। तो चलिए दोस्तों, पहले यहाँ पे के जो ग्लू है देख सकते हैं, इसको साफ़ कर लेते हैं। तो यहाँ से ट्वीज़र लगा के आपको थोड़ा थोड़ा करके ग्लू यहाँ से हटाना होगा और आपको देख के ही हटाना होगा, क्योंकि इसमें बहुत छोटा छोटा वायर का जो है पत्ती लगा हुआ होता है। तो चलिए दोस्तों साफ़ कर लेते हैं। ग्लू था मैंने हटा दिया है और ये रहा हमारा स्पीकर का वायर। तो अब हम इसे ऑन करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि इसमें जो है पावर आ रहा है कि नहीं। तो ये बीच का स्विच आपको दबाना है। दबाने से देखिए हमारा एलईडी जो है ग्लो करने लगा है, मतलब हमारा ब्लूटूथ जो है ऑन हो रहा है, ठीक है। तो ऑन होने के बाद आपको फिर से एक बार ऑफ़ करना है, क्योंकि हमने ब्लूटूथ का जो कंडीशन है उसे चेक कर लिया है। अब हम यहाँ पे जो देख सकते हैं ये स्पीकर का जो दोनों वायर है यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। देखिए इस कोने में आपको अच्छे से एक बार दिखा देते हैं, यहाँ पे इस साइड में कनेक्ट हो रहा है। तो यहाँ से आपको जो है डिसोल्डर करना है। यहाँ से मैंने इसका जो वायर है इसको यहाँ से आपको अच्छे से डिसोल्डर करना है और यहाँ पे आपका जो एक्स्ट्रा देख सकते हैं सोल्डर लगा हुआ है उसे भी अच्छे से आपको क्लीन करना है। तो देखिए मैंने यहाँ से वायर को जो है डिस्कनेक्ट कर दिया है। अब आपको इसका वायर बाहर निकाल लेना है। तो ये हमारा एक हेडफोन जो है बिल्कुल अलग हो चुका है। तो इसको हम चेक करेंगे। तो देख सकते हैं दोनों वायर जो है सोल्डर किया हुआ है। तो आपको सिंपल सा जो है एक मल्टीमीटर लेना होगा। तो ये रहा मेरा मल्टीमीटर। तो मल्टीमीटर में आपको जो है कंटिन्यूटी टेस्ट पे रखना होगा यहाँ पर। तो इसमें आपको रखना होगा। तो रखने के बाद आपको देखिए बीप साउंड दे रहा है, ठीक है। अगर ये ख़राब होगा तो बीप नहीं करेगा, अगर ये जो हमारा स्पीकर है बीप करेगा मतलब ये ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर ये ख़राब होगा तो बीप नहीं करेगा। तो एक वायर आपको लगाना है, दूसरा वायर भी आपको इसमें लगाना है। तो देखिए यहाँ पे इसका बीपिंग नहीं हो रहा है, ठीक है, मतलब ये कोई भी साउंड नहीं कर रहा है, मतलब ये जो वायर है ये ख़राब हो सकता है या तो इसका हेडफोन भी ख़राब हो सकता है। तो यहाँ से वायर जो है ख़राब हो सकता है, आप काट के अगर चेक करोगे तो चल जाएगा तो ठीक है, अगर वायर ठीक हो आपका स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। तो पहले इसके साथ आपको यहाँ पे इसका जो स्पीकर है इसे भी खोल लेना होगा। तो आपको एक प्लस से इसे पकड़ना होगा, क्योंकि ये जो स्पीकर है ये मेटल का है।
तो उसके बाद आपको एक और प्लस लेना होगा, कोई भी आप प्लस ले सकते हैं। लेके आपको यहाँ पे इसका जो स्पीकर है इसे यहाँ से खोलना होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसका स्पीकर जो है खोल लिया है। तो आपको धीरे से खोलना होगा, नहीं तो इसका वायर जो है टूट के आपके हाथ में भी आ सकता है। तो देखिए दोस्तों, इसका स्पीकर देख सकते हैं, ये बोट का ओरिजिनल स्पीकर है। तो आपको एक बार अच्छे से दिखा देते हैं ओरिजिनल जो ये स्पीकर है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका स्पीकर का जो दो पॉइंट होता है इसमें टच करेंगे। अगर स्पीकर अच्छा होगा तो बीप करेगा, अगर स्पीकर ठीक नहीं होगा तो बीप नहीं करेगा। तो एक प्रॉब आपको एक में लगाना है वाइट में, और दूसरा जो है रेड में। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ जो है रीडिंग हमको दिखा रहा है। तो देखिए बीप भी हो रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बीप भी हो रहा है, मतलब हमारा जो स्पीकर है वो ओके है, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बीप हो रहा है, हमारा जो स्पीकर है वो ओके है। तो हमारा वायर में कहीं प्रॉब्लम है। तो अब आपको ये वाला स्पीकर जो है जैसे था वैसे ही आपको अच्छे से लगा देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्पीकर जो है अच्छे से लगा दिया है। दोस्तों अब आपको वायर इधर से चेक करना है, कहीं पे ज़्यादा जो है ये जगह जो है मोड़ नहीं जा रहा है कि देखिए यहाँ पे ये ठीक है। तो इस तरह से आपको चेक करना है कहाँ पे ज़्यादा मोड़ रहा है, मतलब कहाँ पे ज़्यादा जो है फ्लेक्सिबल हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो रहा है, मतलब यहाँ से जो है देखिए फट गया है थोड़ा सा। तो आपको अच्छे से दिखा देते। तो देखिए कोने में जो है थोड़ा सा फट गया है, मतलब यहाँ से ये टूट सकता है, ठीक है। तो यहाँ से भी इसका जो वायर है ख़राब हो सकता है। तो आपको दोनों वायर एक बार खींच के देखना होगा कि वायर इधर से तो ख़राब नहीं है। तो पहले आपको सिंपल से यहाँ से काटना होगा, जहाँ से आपका जो है ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा है वहाँ से आपको सिंपल सा काटना होगा। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो एक्स्ट्रा वायर था जहाँ से ये ज़्यादा जो है स्ट्रेच हो रहा है तो वहाँ से काट लिया है, थोड़ा सा आगे से काटा है तो स्ट्रेच हो रहा था मैंने वहाँ से काट लिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने दो वायर यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो ये दो वायर को आपको सोल्डरिंग कर लेना है। उसके बाद आपको ये वायर फिर से मल्टीमीटर में चेक करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं एक प्रॉब लगाता हूँ और उसके बाद जो है दूसरा प्रॉब यहाँ पे लगाता हूँ। तो देखिए हमारा मीटर जो है कुछ शो कर रहा है, उसके बाद बीप कर रहा है। देखिए देखिए हमारा जो मीटर है वो कुछ शो कर रहा है, बीप कर रहा है, मतलब अब हमारा जो वायर है वो प्रॉपर है, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रेच होने पर इस जगह पे तो ये अंदर से कट गया था, तो अब हमारा स्पीकर जो है डायरेक्ट कनेक्ट है इसलिए बीप कर रहा है। जैसे पहले हमारा स्पीकर बज रहा था तो देखिए ये बीप कर रहा है, मतलब हमारा स्पीकर जो है अभी ओके है, वायर भी ओके है। तो सिंपल से आपको सेम तरीके से ही ये वाला फिर से लगा देना है। तो आपको जो है यहाँ से आपको ये वायर जो है लगाना है, पहले जिस तरह से था वही लगाना है। हाँ, आपका वायर जो है थोड़ा छोटा हो सकता है, लेकिन आपका headphone फिर से जो है नया जैसा हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने डिसोल्डर किया था, फिर से यहाँ पर आपको सोल्डर करना है। नेगेटिव या पॉजिटिव कुछ देखना नहीं पड़ेगा आपको। वायर जो है फिर से लगा दिया है, दोनों पॉइंट में आपको सोल्डर कर देना है। उसके बाद जितना वायर आपको चाहिए उतने वायर के हिसाब से आपको यहाँ पे जो है इसे फिक्स कर देना है। और इसके पीछे का जो एक देख सकते हैं छोटा सा क्लैंप टाइप का था, तो उसे भी आपको यहाँ पे सेट कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये वाला जो headphone है ये बिल्कुल जो है रेडी हो जाता है। तो देखिए हमारा ये वाला साइड जो है रेडी हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे जो है ये सर्किट ठीक से लगा देना है, जैसे यहाँ पे पहले लगा हुआ था तो अच्छे से आपको यहाँ पे बिठा देना है। और यहाँ पे जो वायर जितनी तक था तो यहाँ पे आपको वायर भी अच्छे से जो है सेट कर देना है। अगर आप चाहे तो इसमें ग्लू भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर का ये जो ढक्कन है ये आपको लगा देना है स्विच के साथ। तो देखिए यहाँ पे स्विच जो है यहाँ पे लगा हुआ है, तो आपको सिंपल से यहाँ पे इसका ढक्कन जो है अच्छे से यहाँ पे लगा देना है। तो देखिए ये वाला जो हमारा headphone ख़राब था वो बिल्कुल ठीक हो चुका है। सेम प्रॉब्लम जो है ऑपोजिट साइड में होता है, तो इसको भी आपको जो है सेम तरीके से ओपन करना है। आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक पतला सा नाइफ लगाना है। और दोस्तों ये वाला जगह जो है ये सर्किट का जगह नहीं है, इसमें बैटरी लगा हुआ होता है। तो देख सकते हैं इसमें एक बैटरी होता है, तो बैटरी यहाँ पे लगा हुआ होता है। तो ये वाला जो देख सकते हैं वायर है, ये वाला वायर जो है यहाँ पे इसके साथ ही लगा हुआ होता है और ये वाला वायर दूसरा यहाँ पे कनेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बैटरी लगा हुआ होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है डेढ़ सौ एम एच का बैटरी है। तो ये डेढ़ सौ एम एच का बैटरी आप चाहे तो ख़राब हो जाए तो चेंज कर सकते हैं। और ये वाला जो speaker है ये बिल्कुल ठीक है, इसे मैंने चेक कर लिया था। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं speaker लगा हुआ है वायर के साथ, इस वायर के साथ। तो इस तरह से आप दूसरा जो वायर है उसे भी ठीक कर सकते हैं सेम तरीके से, सेम प्रोसेस ही है दोस्तों। कोई जो है दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट में बताइए, अगले video में मैं आपका ये जो solution है बता दूंगा। तो दोस्तों ये video अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।